So guys recently China में Xiaomi ने एक फ़ोन रिलीज़ किया था Redmi Note 9 Pro 5G Qualcomm Snapdragon 750G के साथ में। अब भाई उन लोग ने ये फ़ोन इंडिया में भी लॉन्च कर दिया बट नाम चेंज करके उसका नाम रख दिया है Mi10i. आई का मतलब होता है इंडिया। और भाई कल उसकी पहली सेल थी और मैंने मंगा लिया है आप लोगों के लिए। ऑन पेपर काफ़ी तगड़ा फ़ोन है बट अभी हम लोग उसको सारी चीज़ टेस्ट करेंगे और मैं आपको बताने वाला हूँ मेरे फ़र्स्ट इंप्रेशन कि ये फ़ोन एक्चुअल में कैसा है भाई। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is unboxing and my first impression overview of this Mi 10i. So let's begin. So guys ये है बॉक्स। मेन मेन चीज़ मेड इन इंडिया है। Ultra clear camera that is 108 megapixel. Xiaomi की बैज है यहाँ पर, Mi 10i 5G है। देखो एक बात बता दूँ, ये फ़ोन है ना बाईस हज़ार रुपये इसका प्राइस है अभी फिलहाल अमेज़न पे। एक हज़ार रुपये का कुछ अमेज़न पे कूपन था, ग्यारह सौ रुपये का वो कूपन और दो हज़ार रुपये का आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड का डिस्काउंट। तो ये फ़ोन का जो टोटल कॉस्ट है वो मेरे को पड़ा अठारह हज़ार नौ सौ रुपये में। तो that is a very very good deal for this phone, specially भाई सेवन फिफ्टी जी है and all one twenty hertz का Display है, क्योंकि मेरे पास ये फ़ोन भी पड़ा हुआ है। ये है मोटोरोला का MotoG5G, ये इक्कीस हज़ार रुपये का है भाई। तो चलो अभी इसको खोलते हैं फटाफट, क्विकली देख लेंगे सारी चीज़ें। ओके तो भाई इन लोग ने बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया है बॉक्स पैकेजिंग वगैरह को। यहाँ पर सिम कार्ड रिमूवर टूल है और वही सेम गाइड वगैरह है, दो तीन पेपर है, एक केस दिया हुआ है। तो कुछ एक्स्ट्रा स्पेशल नहीं है, हम लोग बहुत बार देख चुके हैं। ओके ओके केस काफ़ी सही है, पीछे पूरा केस फ्रॉस्टेड है और कैमरे का भी वो पूरा जो प्रोटेक्शन दिया हुआ है। और हमको यहाँ पर मिल जाता है हमारा प्यारा सा फ़ोन। माय गॉड, ये भाई फोटोज़ में इतना अच्छा नहीं दिखता, सामने बहुत ही ज़्यादा खतरनाक दिख रहा है। अंदर हम लोग जाते हैं तो अंदर हमको ये एक नॉर्मल यूएसबी टाइप सी केबल मिल जाता है एंड यहाँ पर 33 वॉट का फास्ट चार्जर मिल जाता है। सेम चार्जर है जो हमको पोको एक्स थ्री में मिला था। चलो इसको रिमूव करते हैं। Holy trinity, oh my god, shit भाई बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल कलर है यार ये, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। कैमरे पे आप इसको अप्रिशिएट नहीं कर सकते और पूरा मैट है। ओ माय गॉड, स्टिकर, वाओ यार, वेरी लवली। और फील भी अच्छा, मतलब ऐसा सस्ता फील नहीं है भाई, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत फ़ोन बनाया है इस बार Xiaomi ने। और ज़्यादा मोटा भी नहीं है यार ऐसा, मतलब जैसे कि आप लोग देख रहे हो। और वेट वगैरह अगर मैं बोलूँ तो 215 ग्राम के आसपास का वेट है और लगभग लगभग फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, तो वेट वगैरह काफ़ी अच्छे से बैलेंस किया है Xiaomi ने। वेल जब तक ये बूट हो रहा है तब तक मैं आपको ना एक छोटा सा क्विकली फिजिकल ओवरव्यू दे देता हूँ ये फ़ोन का। तो अगर मैं बॉटम साइड की बात करूँ तो यहाँ पर हमको स्पीकर ग्रिल मिल जाता है, प्राइमरी माइक्रोफोन होल मिलता है, यहाँ पर हमको जो नॉर्मल टाइप सी पोर्ट है वो मिल जाता है और थ्री पॉइंट फाइव एम का हेडफोन जैक मिल जाता है भाई। उसके बाद अगर हम लोग इस तरफ बढ़े तो यहाँ पर हमको पावर बटन, उसके अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है, ऊपर उसके अपना वॉल्यूम रॉकर है। अगर टॉप साइड की तरफ जाएं तो यहाँ पर एक सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक्रोफोन दिया हुआ है एंड एक I R blaster दिया हुआ है। इस साइड में अगर जाएं ये सिम कार्ड का ट्रे है। ओके, हाइब्रिड स्लॉट दिया है भाई, क्या सोचता है शाओमी अभी के टाइम पे। तो पीछे के साइड में ना गाइस हमको यहाँ पर चार कैमरा मिल जाते हैं। जो मेन कैमरा वो 108 मेगापिक्सल का है, S M two sensor I guess. उसके बाद 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर दिया हुआ है। इधर पे फ्लैश है, इधर मी की बैजिंग दी हुई है और 5G का लोगो है। अभी फ्रंट के साइड में बढ़ूं तो भाई जो ऊपर ये टॉप का एरिया है, यहाँ पर स्पीकर ग्रिल है जो ईयर पीस का ग्रिल आता है, उसके नीचे ये 16 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा है और ये 6.67 इंच की full H D plus I P S display है 120 हर्ट्ज के साथ में भाई। ये H D R ten plus certified है। इसके ऊपर पहले से स्क्रीन गार्ड लगा हुआ है। ओके, वो हमको दिखा नहीं। By the way, by the way back जो ग्लास है, जो फ्रंट ग्लास है, दोनों भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 से प्रोटेक्टेड है। सो एक एटलीस्ट वहां पर शांति है। और साइड्स प्लास्टिक है बट मैट एकदम फिनिश्ड है। मेटल होता ना तो भाई चुम्मेश्वरी हो जाता, बट ठीक है, आई डोंट माइंड इट। इधर user experience program, personalised ads, personalised ad recommendation are off, you will still see the same quantity of ads. समझ रहे हो, मतलब हद है यार ये। ओ भाई ये तो देखो, ये तो छोटा सा स्किप बटन है भाई, स्किप करो एनी डे। जब तक चालू हो रहा है मैं आपको केस लगा के दिखा देता हूँ। केस के बाद लगाने के बाद भी ना जो उसका ब्यूटी है ना वो खत्म नहीं होता। जैसे केस लगाना थोड़ा मोटा हो जाता फोन यार। ओके देखो कैसा कैसा आ रहा है। मीट द गेट ऐप भाई, क्यों ये देखो गाइस 12 से 15 एक्स्ट्रा फुक्कट एप्लीकेशन इसके अंदर डाल के दिया हुआ है। पैसा भाई, <laughs> पैसा ही पैसा हो गया। एंड यहाँ पर है 120 हर्ट्ज का ऑप्शन, तो 120 हर्ट्ज। ओके वाह वाह, इट इज वेरी स्मूथ यार। जैसा आप अचानक से करोगे ना नीचे जाता तो हल्का सा वाइब्रेशन फील होता है। Very very subtle but very good. Snapdragon 750G processor है इसके अंदर। और वो जो प्रोसेसर है ना गाइस, एक दो कोर का पावर थोड़ा ज़्यादा है इसके अंदर 765 से, तो बेसिकली नॉर्ड से भी ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर है इसके अंदर। देखो अभी फिलहाल स्टोरेज देख लो, जैसे 109.95 जीबी इज फ्री। अभी हम लोग जो फालतू जो एप्लीकेशन है उसको अनइंस्टॉल करते हैं। इतने सारे फालतू एप्लीकेशन को डिलीट करने के बाद एक जीबी के आसपास खाली हुआ, काफ़ी जगह खाली हो गया। एंड अगर मैं ब्राइटनेस की बात करूँ तो it is good, it is not bad at all. अच्छा ब्राइटनेस है यार। कलर्स वगैरह भी अच्छे हैं। मैं थोड़ा अभी यूट्यूब में चले जाता हूँ, कोई वीडियो वगैरह देख लेता हूँ। अभी now it is on ten eighty P sixty F P S H D R and it looks gorgeous भाई, बहुत ही तगड़ा है। और एच डी आर भी अच्छे से काम कर रहा है भाई। थोड़ा ऑडियो का कुछ सुन लेते हैं हम,
मार्केट में जो हमें देखने मिलते हैं नॉइज वन ब्लूटूथ हेडफोन्स, तो कुछ इस तरीके का हमें सो यहाँ पर एक, यहाँ पर एक और।
डायलॉग्स कुछ इस तरह से सुनाई देते हैं।
तो यहाँ पर हम करेंगे इन हेडफोन्स का गिव अवे।
नॉट बैड, नॉट बैड।
सो वो किस तरीके।
डायलॉग्स वगैरह तो अच्छे से सुनाई दे रहे हैं। एंड अभी ना मैं एनसीएस पे कोई गाना बजा लेता हूँ। वाह वाह, एक चीज़, एक चीज़, अ, डेफिनेटली नोटिस कर पा रहा हूँ मैं कि इसका जो स्टूडियो है ना भाई, मिड रेंज है, फिर भी इसका स्पीकर काफ़ी बैलेंस है।
Not bad speakers are good और डिस्प्ले भी जैसा मैंने बताया काफ़ी तगड़ा डिस्प्ले इसका। और भाई एक चीज़ देख रहे हो मतलब इसके बेजल्स वगैरह भी काफ़ी कम है। अभी ना कैसे हम लोग फिंगरप्रिंट अनलॉक चेक कर लेते फटाक से। टच किया, खुल गया, देखो। जस्ट टच कर रहा हूँ और खुल जा रहा। तो इट इज़ वेरी फास्ट लेकिन टच करते ही खुल जा रहा है। अभी हम लोग ना फेस अनलॉक ट्राई करते देखो खुल गया तुरंत। डबल टैप किया, खुल गया, देख रहे हो? तो काफ़ी फास्ट है फेस अनलॉक भी। डबल टैप किया ओपन हो गया। अभी ना गाइस हम लोग क्विकली कैमराज देख लेते हैं। वो इधर पे ऑप्शन है वीडियो में हम four K thirty ten D P sixty ten D P thirty and seven twenty P में रिकॉर्ड कर सकते हैं। प्रो मोड भी दिया हुआ है और भी बहुत सारी चीज़ें पोर्ट्रेट है नाइट मोड है। सो गाइस अभी हम लोग क्विकली फोटोज देख लेते हैं। तो मैंने इससे कुछ फोटोज खींचे हैं तो सबसे पहले हम लोग मेन सेंसर की फोटो देखते हैं। ओके ओके भाई मेन सेंसर की फोटो काफ़ी तगड़ी है। देखो ये जो पार्ट है इधर पे थोड़ा सा जो एक्सपोजर है वो थोड़ा सा ओवर हो गया, इधर पे ब्लू अप हो गया भाई, लेकिन काफ़ी ज़्यादा तगड़ी फोटो आई है जैसे कि आप लोग देख रहे हो। ये ये अल्ट्रा वाइड है भाई। अल्ट्रा वाइड इतना सॉफ्ट क्यों है? मतलब कुछ टेक्स्ट भी मैं रीड नहीं कर पा रहा हूँ। मेरे ही फ़ोन में प्रॉब्लम है कि सही में ऐसा कुछ दिक्कत है भाई? ये नॉर्मल फोटो है, देखो काफ़ी ज़्यादा शार्प, काफ़ी अच्छी फोटो आई है। और जो नेचुरल फॉल ऑफ है ब्लर का, मतलब जो फोकस का फॉल ऑफ है वो भी काफ़ी सही है, काफ़ी नेचुरल है, काफ़ी तगड़ा है। तो भाई जो hundred and eighty megapixel main sensor है वो काफ़ी तगड़ा है। अब ये ऐसा मतलब ट्रिकी लाइटिंग सिचुएशन है यहाँ पर, यहाँ पर भी काफ़ी सही से परफॉर्म किया यार। ज़्यादा ऐसा मतलब जो बोलते हैं ना नॉइज़ वगैरह, वैसा कुछ दिख रहा नहीं है। काफ़ी मतलब अच्छा लग रहा है फोटो, काफ़ी मतलब इधर पे लाइटिंग सिचुएशन इतनी नहीं अच्छी है तो उसके बावजूद भी काफ़ी सही से फोटो इसने कैप्चर किया है मेन सेंसर से। तो low lighting performance is good as the first impression. और ये अल्ट्रा वाइड सेंसर का है तो भाई या it is kind of soft in my opinion. Normal human portrait है खाली, मतलब ह्यूमन पिक्चर है बट नॉर्मल सेंसर से विदाउट पोर्ट्रेट मोड। तो इधर पे काफ़ी सही है, देखो जब जूम करने के बाद इधर पे थोड़ा सा वो पेंटिंग इफेक्ट आ जा रहा है, लेकिन गाइज ये एकदम लो लाइटिंग है काइंड ऑफ। ये अल्ट्रा वाइड है तो भाई देखो कलर, कलर शिफ्ट देखो, ये टी, इसमें टी शर्ट का कलर देखो और इसमें टी शर्ट का कलर देखो भाई कितना ज़्यादा कलर शिफ्ट है। और वो जो बैकग्राउंड में येलो कलर है वो भी देखो, इसमें देखो, अरे भाई बहुत ज़्यादा कलर शिफ्ट भी है इसमें, डीसैचुरेशन हो गया और सॉफ्ट है काफ़ी इमेज। आपको मैक्रो सेंसर्स की फोटो दिखाता हूँ, ये मैक्रो सेंसर की है। व्हाट भाई इतना ग्रेनी पिक्चर, ओ माय गॉड। ये थोड़ा ठीक है, इस पे लाइटिंग अच्छी थी, लेकिन फिर भी जूम करने के बाद काफ़ी ग्रेन्स आ रहे हैं, मतलब फट रही है फोटो। फ्रंट फेसिंग कैमरा ये ब्यूटी मोड के साथ में तो मेरे को पसंद नहीं है, ये विदाउट ब्यूटी मोड है तो भाई यहाँ पर काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। ओके वाह, वेरी नाइस, डायनेमिक रेंज काफ़ी अच्छी है, मेरा स्किन टोन्स कलर वगैरह स्किन की काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, ओवर शार्पनिंग करने की कोशिश भी नहीं की गई यहाँ पर। ये भी फोटो काफ़ी सही, थोड़ी सी हीली भी लग रही है मेरे को ऐसा लग रहा है, बट ठीक है फोटो। उसके बाद ये फोटो देखो, काफ़ी अच्छा डायनेमिक रेंज वगैरह भी है। ये, ये नॉन एच डी आर फोटो है बाय द वे. फिर ये मैंने एच डी आर ऑन किया, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो ये वाइट पार्ट, इधर एच डी आर नहीं था, अभी इसमें ऑटो एच डी आर ऑन है, तो भाई ये जो पार्ट है वो थोड़ा कंट्रोल में आ गया है। और अरे फोटो अच्छी आई है यार, काफ़ी सही फोटो आई है, मतलब एकदम एक्सट्रीमली बहुत अच्छी नहीं है बट काफ़ी काम अच्छे से चल जाएगा, ऐसी फोटो है। उसके बाद गाइज ये सारी वीडियोस भी है मैंने जो उससे शूट किया, आप लोग एक बार देख लो। Do let me know what do you think. ये वीडियो मैं फोर के थर्टी एफ पी एस में रिकॉर्ड कर रहा हूँ शाओमी के Mi10i के रियर कैमरे से, जो मेन सेंसर है। तो कुछ इस तरह से वीडियो बनती है गाइस, जैसे आप लोग देख रहे हो। डायनेमिक रेंज की बात करूँ तो देखो मेरे पीछे अभी लाइट है और उसके ऊपर हल्की फुल्की लाइट है, तो कुछ इस तरह का डायनेमिक रेंज आता है गाइस। अगर मैं बात करूँ फोकस की तो भाई फोकस तो भाई तगड़ा है, बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है। और स्टेबिलिटी, जैसे आप लोग, मैं थोड़ा सा घूम जाता हूँ तो आप लोग देख लो कैसा स्टेबल कर रहा है कि नहीं कर रहा है। भाई इधर पे एक लाइट पड़ी हुई है, सो देखो कैसा स्टेबिलिटी है। तो ओवरऑल काफी सही है। Now this is the ten eighty P thirty F P S footage guys, इसमें भी अच्छे से वीडियो बन रही है, काफी तगड़ा फोकसिंग वगैरह भी मस्त है, एकदम जबरदस्त तरीके से फोकस कर ले रहा है। और देख लो जैसे कि आप लोग यहाँ पर फोकस वगैरह बहुत सही से कर रहा है और डायनेमिक रेंज भी काफी सही दिख रही है। सो गाइज ये वीडियो मैं अल्ट्रा वाइड सेंसर से शूट कर रहा हूँ। इसका सेंसर मतलब मेरे ख्याल से ये फोकस वाला सेंसर नहीं है, सब चीज एक साथ फोकस में रहती है। लेंस क्लीन रहने के बाद भी उतना ज्यादा शार्प वीडियो नहीं बनता है। जैसे कि आप लोग देख रहे हो वीडियो की क्वालिटी काफी एवरेज जैसी है। इवन डायनेमिक रेंज भी जैसे कि आप लोग देखे इधर पे कैसा वो बढ़ गया पूरा डायनेमिक रेंज। तो उसका video camera ultra wide sensor का इतना खास नहीं लग रहा मेरे को, जैसे कि आप लोग देख रहे हो काफी एवरेज सा ही है, मतलब बहुत कम कर देता सब कुछ। सो गाइस ये वीडियो मैं फ्रंट फेसिंग कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो कुछ इस तरह से वीडियो बनती है फ्रंट फेसिंग कैमरे से। ओ भाई फ्रंट फेसिंग कैमरे का वीडियो काफी तगड़ा लग रहा है। देखो इवन बैकग्राउंड में वो स्क्रीन भी ब्लो आउट नहीं है और मतलब मेरे जो स्किन टोन है वो भी काफी अच्छे से मेंटेन किया है भाई। कलर्स वगैरह जो वो वाइट बैलेंस है वो भी काफी सही से है। आई मेरे पीछे एग्जैक्ट मेरे पीछे लाइट है, देखो कुछ इस तरह से मेरे फोकस मतलब फेस पे फोकस किया है। तो ओवरऑल जो वीडियो फ्रंट फेसिंग कैमरे से है ना वो काफी ज्यादा तगड़ी लग रही है। और थोड़ा सा ऐसा मेरे को लग रहा है थोड़ा और ज्यादा वाइड होना चाहिए था, वाइड नहीं है लेकिन मेरे ख्याल से वो स्टेबिलिटी के लिए जो EIS है उसके लिए शायद से वाइड कम है।
As the first impression camera इसके काफ़ी ज़्यादा तगड़े हैं, नो डाउट। अच्छा तगड़ा कैमरा, जो मेन सेंसर है ना गाइस, जो 108 मेगापिक्सल वाला कैमरा है वो तो काफ़ी अच्छा है, नो डाउट, उसमें ज़रा भी शक नहीं है मुझे। लेकिन जो अल्ट्रा वाइड सेंसर है वो काफ़ी सॉफ्ट है और माइक्रो सेंसर और डेप्थ सेंसर तो भाई कोई काम का नहीं है, तो उसके बारे में बात ही ना करें। जो फ्रंट कैमरा है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मतलब ये प्राइस के हिसाब से काफ़ी ठीक ठाक है। लेकिन जो 108 मेगापिक्सल वाला कैमरा है वो काफ़ी प्रॉमिसिंग लग रहा है, उसके ऊपर हम लोग प्रॉपरली टेस्ट करेंगे। गूगल कैमरा वाली वीडियो चाहिए तो वो भी बता दो कमेंट्स में, तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। बाकी ओवरऑल ठीक लगा मेरे को कैमरा। हैप्टिक की बात करूँ तो हैप्टिक इसका मोटर काफ़ी अच्छा है और जो अगर ये बटन्स वगैरह है, बटन्स ठीक है, मतलब कुछ बुरे नहीं लग रहे मेरे को, काफ़ी टेक्टाइल है तो दिक्कत नहीं है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो भाई ये तो पक्का है कि बैटरी लाइफ इतना ज़्यादा अच्छी नहीं होगी मोस्ट प्रोबेबली। बट अभी तक के मेरे को, अभी तक मैंने देखा नहीं भाई इसका, इतना यूज ही नहीं किया कि बैटरी के बारे में कमेंट कर सकूँ। बट ये आप छोटा सा टेस्ट देख लो जिसके अंदर बेंच मार्क्स और मैंने थोड़े बहुत गेम्स खेला, परफॉर्मेंस के बारे में बताया, तो आप ये टेस्ट देख लो, आपको समझ में आ जाएगा।
मैंने बेंचमार्क थोड़े से रन किए हैं। अगर एन टू की बात करूँ तो three lakh twenty six
स्कोर किया भाई एन टू टू में इसने। ये मोटोरोला का MotoG5G है, थ्री लाख ट्वेंटी टू थाउजेंड इसका है, तो लगभग सेम ही है। गीक बेंच का स्कोर जैसे आप लोग देख रहे हो six thirty one and nineteen thirty six इसका गीक बेंच का स्कोर है। उसके बाद अगर मैं इंटरनल स्टोरेज की बात करूँ तो भाई U F S two point two का स्टोरेज और बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। जैसे आप लोग देख रहे हो eight fifty two M B P S की राइड रीड स्पीड है और राइट स्पीड भी पाँच सौ नौ एम बी पी एस है। तो भाई अच्छा खासा स्पीड है भाई, बहुत तगड़ी स्पीड है ये। और जैसे कि आप लोग ये देख रहे हो इसमें भी यू एफ एस स्टोरेज है, U F S two point zero I guess one, I am not sure. इधर पे देखो लिख के आ रहा है कौन सा यू एफ एस है इसमें, लेकिन भाई इसकी भी स्पीड थी अच्छी है, बहुत फास्ट है, लेकिन इतना फास्ट नहीं है, इसकी स्पीड कुछ ज़्यादा ही फास्ट है। ना क्विकली ये कॉल ऑफ ड्यूटी गेम है, इसको मैंने डाउनलोड किया, ये खेलेंगे। टेम्परेचर भी दिखा देता हूँ। तो भाई फिलहाल देखो जो रूम टेम्परेचर है वो सत्ताईस डिग्री है। ओके, हाई एंड मैक्स का सेटिंग अवेलेबल है। थर्टी नाइन परसेंट बैटरी है जैसे आप लोग देख रहे हो, और थ्री बज, तीन बज के सात मिनट हो रहा है। Let's play a multiplayer game.
Tango down. Tango down. Reloading. Target down. Enemy down. Target down.
Okay भाई साहब एक बार भी मैंने नहीं मरा। जैसे आप लोग देख रहे हो चार मिनट पचास सेकंड के आसपास खेला। बैटरी थर्टी सेवन परसेंट पे आ चुकी है एंड, uh, टेम्परेचर जैसे आप लोग देख रहे हो थर्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस हो गया यहाँ पर डिस्प्ले पे थर्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस। तो ठीक है, मतलब ऐसा कुछ बुरा नहीं है भाई, लेकिन गेम बहुत ही तगड़ा चला भाई, बहुत स्मूथ।
बाकी ओवरऑल जो फ़ोन है मेरे को बहुत ज़्यादा तगड़ा लग रहा है भाई। और अगर हम बीस हज़ार इक्कीस हज़ार की बात करें तो वो प्राइस में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ोन है। मैं इसको प्रॉपरली यूज़ करता हूँ गाइस। अभी देखो अनबॉक्स करने के बाद कोई भी ऐसा बता नहीं सकता उसके बारे में, ठीक है, जब तक उसको यूज़ नहीं किया जाएगा। इसको मैं प्रॉपरली हर एक चीज़ को प्रॉपरली टेस्ट करूँगा, कम से कम पंद्रह से बीस दिन यूज़ करूँगा, उसके बाद आपको full review दूंगा इसका। सो स्टे ट्यून रहिए। यही बोलना था मुझे इस वीडियो में गाइस। आई होप वीडियो आपको पसंद आई है, पसंद आई तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटे का आइकॉन बजा दो ताकि फ्यूचर में इसी तरीके के अमेजिंग क्वालिटी के टेक वीडियो सब लोग को मिलते रहे। Thank you so much for watching this video guys, bye.